नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका feedback है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civil.
इस वीडियो में हम जीएस पेपर टू के गवर्नमेंट पॉलिसी के सेक्शन से टॉपिक डिस्कस करेंगे। हम डिस्कस करेंगे आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन को। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन के फॉर्म में देखते हैं आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन क्या है। हमारा क्वेश्चन कह रहा है briefly discuss Ayushman Bharat digital mission. Ayushman Bharat digital mission पर संक्षेप में चर्चा करें। हम आंसर की शुरुआत करेंगे ये बताते हुए कि आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन 2021 सितंबर महीने में लॉन्च हुआ था प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी द्वारा। इसका एम है 14 डिजिट का एक डिजिटल हेल्थ आइडेंटिटी कार्ड हर सिटीजन को प्रोवाइड करना। ये मिशन इंप्लीमेंट कर रही है नेशनल हेल्थ अथॉरिटी यानी कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण, जो कि आता है ministry of health and family welfare परिवार कल्याण मंत्रालय के अंतर्गत। फिर हम देखते हैं आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के फीचर्स क्या-क्या हैं। तो आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के फीचर्स देखने के पहले मैं आपको बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन देती हूँ कि 15 अगस्त 2020 को हमारे प्रधानमंत्री जी ने लॉन्च किया था नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन। और नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन के तीन मेन एम थे। पहला था कि हमें हेल्थ आइडेंटिटी कार्ड प्रोवाइड करने हैं सिटीजन्स को। दूसरा था कि जो हमारे हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं उनको एक ऑनलाइन रजिस्ट्री से जोड़ना है। और जो तीसरा पॉइंट था वो था हमारा जो हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ हैं उनको ऑनलाइन रजिस्ट्री से एक जोड़ना है। तो ये तीन एम थे। तो अब हम ये कह सकते हैं कि जो हमारा आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन है ये हमारे नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन का एक एक्सटेंडेड वर्जन है। तो इसके मेन फीचर्स क्या-क्या हैं? तो इसका पहला फीचर है कि ऑल इंडियन सिटीजन्स को एक unique health identity card provide किया जाएगा। ये देखिए वॉलेंट्री बेसिस पे किया जाएगा, ये कंपलसरी नहीं है। जो लोग रजिस्टर होना चाहेंगे वो रजिस्टर होंगे और उन्हें फिर एक यूनिक हेल्थ आईडी प्रोवाइड किया जाएगा स्वेच्छा से उनकी। साथ ही साथ एक उनका हेल्थ अकाउंट क्रिएट किया जाएगा। उस हेल्थ अकाउंट में सारी उनकी पास्ट की जो हेल्थ रिलेटेड डिटेल्स हैं वो इंक्लूडेड रहेंगी, जो कि उन्हें, उन्होंने पास में किस किस डॉक्टर को दिखाया है, क्या क्या उनके डायग्नोस्टिक रिपोर्ट्स रही हैं, किस किस बीमारी से वो लड़े हैं पहले, कौन कौन सी उन्होंने दवाइयाँ ली हैं, तो ये सारी डिटेल्स उसमें रहेंगी। उससे ये फ़ायदा देखने को मिलेगा कि अगर प्रयागराज में रहने वाला कोई आदमी किसी बैंगलोर के, के हॉस्पिटल में दिखाने जाता है तो उसको अपना वो तामझाम अपना सारा सारे पुरानी रिपोर्ट्स नहीं लेकर के जानी पड़ेंगी। उसकी पुरानी जो हेल्थ की हिस्ट्री है वो सारी ऑनलाइन मिल जाएगी, डॉक्टर उसे एक्सेस कर पाएंगे। दूसरा यह है कि बार-बार किसी आदमी को चेकअप नहीं कराने पड़ेंगे, क्योंकि आप देखिए कहीं भी हॉस्पिटल में जाएँ तो बार-बार चेकअप कराने पड़ते हैं, उससे एक तो वो टाइम कंज्यूमिंग होता है, साथ ही साथ उससे एक आज कितना हेल्थ बर्डन पड़ता है हमारी जनता पर, क्योंकि इंडिया की ज़्यादातर जो हेल्थ केयर सेक्टर है वो प्राइवेटाइज्ड है, तो जो एक्स्ट्रा फाइनेंशियल बर्डन है वो कम हो पाएगा। तो ये एक मूव है हमारा पूरा। सरकार का ये एम है कि जो हेल्थ आइडेंटिटी कार्ड और हेल्थ अकाउंट इस चीज़ को टैकल कर सकता है। फिर दूसरा हेल्थ प्रोफेशनल की एक रजिस्ट्री बनाई जाएगी, हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ की रजिस्ट्री बनाई जाएगी, जिससे कि ईजी इलेक्ट्रॉनिक एक्सेस मिल जाएगा, ऑनलाइन एक्सेस मिल जाएगा डॉक्टर्स का और अदर हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ का। जो डॉक्टर्स हैं उनको जोड़ा जाएगा हेल्थ ऑनलाइन रजिस्ट्री से, साथ ही साथ जो हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ यानी हमारी लैब्स हो गई और जो दवाई की दुकानें फार्मेसीज़ हैं उनको जोड़ा जाएगा, जिससे कि घर बैठे बैठे अगर आप पूरे इंडिया के किसी भी डॉक्टर से, टॉप मोस्ट डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं विदाउट फिजिकली वहाँ पर आप फिजिकल एक्सेस लेने की बजाय आप घर बैठे बैठे कंसल्ट कर सकते हैं। अब अगर आपका यूपी में बैठा कोई इंसान कंसल्ट करना चाहे तमिलनाडु में बैठे किसी डॉक्टर से, तो वो कंसल्ट कर सकता है आराम से। तो एक ये फ़ायदा देखने को मिलेगा कि अच्छी हेल्थ फैसिलिटीज़ से कि एक तो खर्चा कम हो रहा है, साथ ही साथ आपको जो ट्रैवल कॉस्ट है वो नहीं देना पड़ रहा है। अगर रिक्वायरमेंट हुई कोई ऐसी कि आपको फिजिकली ही डॉक्टर से कंसल्ट करना है तो ही जाने की ज़रूरत पड़ेगी, आपको घंटों क्लिनिक में बैठ करके वेट करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। तो ये फ़ायदा देखने को मिलेगा। फिर उसके बाद तीसरा हमारा इस मिशन का फीचर क्या है कि इसमें एक सैंडबॉक्स बनाए जाएंगे। सैंडबॉक्स फीचर्स होते हैं कि अगर जैसे कोई ऑर्गेनाइजेशन है जो आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन से जुड़ना चाहती है तो उनको एक्सेस प्रोवाइड कराई जाएगी, इजी एक्सेसिबिलिटी दी जाएगी कि वो जुड़ सके मिशन से, साथ ही साथ जो हेल्थ इंफॉर्मेशन प्रोवाइडर और यूज़र है वो इस इससे जुड़ सके। तो तीसरा फीचर ये है। अब अगर किसी चीज़ में अच्छाई है तो कुछ कुछ कंसर्न्स उसे आ ही जाते हैं। तो इसके हम कंसर्न्स डिस्कस करें आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के क्या क्या हैं, उससे पहले मैं आपको इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ कि स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज के UPPSC प्री और मेंस 2022 के लिए पेड ग्रुप्स स्टार्ट हो चुके हैं। आप नीचे दिए गए नंबर पे कॉल करके जानकारी ले सकते हैं इन पेड ग्रुप्स की। यहाँ पे आपको वन टू वन गाइडेंस के साथ फुल स्टडी मटेरियल प्रोवाइड किया जाएगा, आपकी सारी क्यूरीज को सॉल्व किया जाएगा, आपके आंसर राइटिंग प्रैक्टिस के साथ साथ आंसर्स को रिव्यू भी किया जाएगा। तो आपकी बहुत अच्छी और बहुत स्ट्रॉन्ग प्रिपरेशन हो जाएगी अगर आप इन बैचेस को ज्वाइन करते हैं। तो आप नीचे दिए गए नंबर पर कॉल करके इन बैचेस की जानकारी लें और अपने फ़ायदे के लिए इन्हें ज़रूर ज्वाइन करें। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और क्या-क्या कंसर्न्स है बिल से रिलेटेड हम देखते हैं। तो सबसे पहला और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट कंसर्न है हमारे डेटा की प्राइवेसी से। यूँ तो बिल में कहा गया है कि जो वॉलंटरी आप डेटा शेयर करेंगे, सरकार आपसे इंफॉर्मेशन से पहले परमिशन लेगी कि आपका डेटा इस पर्टिकुलर एंटिटी को शेयर किया जा रहा है, अगर आप एक्सेस देंगे तभी आपका डेटा शेयर होगा। पर कुछ अगर टेक्निकल ग्लिचेस हो जाए और आपका डेटा लीक कर जाए तो, तो सबसे पहला आपका प्राइवेसी का इशू देखने को मिल रहा है, क्योंकि हर सिटीज़न नहीं चाहेगा कि उनकी हेल्थ हिस्ट्री शेयर की जाए किसी के भी साथ। तो एक पहला प्राइवेसी का इशू है और हमारा जो K S Puttaswamy versus Union of India case रह चुका है, उसमें प्राइवेसी फंडामेंटल राइट है। तो पहले तो एक ऐसा सिस्टम आना चाहिए जो कि हमारी प्राइवेसी को प्रोटेक्ट करे। तो प्राइवेसी प्रोटेक्शन के लिए कोई सिस्टम नहीं है तो अभी फ़िलहाल ये प्राइवेसी का इशू सबसे बड़ा इशू माना जा रहा है, क्योंकि अगर ये डेटा हमारा लीक होता है तो सबसे इस बड़ा इसका मिसयूज़ कर सकती हैं जो personal health care services private firms जो हैं, ये अपना जो प्रोडक्ट बेचने के लिए जो आए दिन मैसेजेस कॉल्स आते हैं, ये चीज़ हो जाएगी। तो जैसे हमारी ये प्राइवेट इंश्योरेंस कंपनीज़ होती हैं, अगर ये जान जाए कि आपको पर्टिकुलर बीमारी है कोई तो अपने ये इंश्योरेंस बेचने में लग जाएँगी। तो ये प्राइवेट हेल्थ केयर सेक्टर इसका काफ़ी ज़्यादा यूज़ कर सकता है, मिस यूज़ कर सकता है अगर डेटा ब्रीच होता है। तो तो डेटा से रिलेटेड सबसे बड़ा कंसर्न है। फिर उसके बाद हमारा ये कंसर्न है कि exclusion of citizen from database, अगर सिस्टम में किस तरीके की खराबी हो जाती है तो जो नागरिक का डेटा अगर नहीं एक्सेस हो पा रहा है तो वो उसे काफ़ी स्वास्थ्य सेवाओं से वंचित होना पड़ेगा, उसे एक्सेस ही नहीं मिल पाएगी बहुत सारी हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ की अगर उसका डेटा नहीं मिल रहा है तो, अगर वो डेटाबेस से वो बाहर हो गया है किसी वजह से तो तो एक ये भी कंसर्न है। फिर उसके बाद हमारे यहाँ इंडिया में हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स की बहुत शॉर्टेज है, हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर की शॉर्टेज है। तो अभी फ़िलहाल में कैसे आप इस तरीके की हेल्थ केयर प्रोफेशनल की शॉर्टेज को पूरा करेंगे? अगर लोग ऑनलाइन एक्सेस पा सक जाएँगे किसी हॉस्पिटल की तो फिर तो वो डॉक्टर की मान लीजिए रीचेबिलिटी बढ़ जाएगी, पर हमारे यहाँ जितना डब्ल्यू एच ओ प्रोवाइड करता है उससे काफ़ी कम डॉक्टर है पर पर्सन। तो कितनी पॉपुलेशन पे कितने कितने डॉक्टर्स को रिकमेंड करता है डब्ल्यू एच ओ, आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो उस हिसाब से हमारे यहाँ हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स बहुत कम है। अब हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स कम है तो एक ये भी है बड़ा ग्लिच देखने को मिल रहा है इसमें, एक ये भी काफ़ी कंसर्न की बात है। तो इसमें इफ़ेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन में, इस मिशन को अच्छे से इम्प्लीमेंट करने में काफ़ी हमें दिक्कत देखने को मिल सकती है हेल्थ केयर प्रोफेशनल की कमी से। तो अब हम कंक्लूजन पे आते हैं, हम कंक्लूजन देंगे, हम बताएँगे इंडिया में इलिटरेसी और पॉवर्टी बहुत ज़्यादा है। तो अगर डिजिटाइज किया जाएगा हेल्थ डेटा और हेल्थ केयर सर्विसेज को तो बहुत सारे लोग बेनिफिट नहीं उठा पाएँगे, एक large number of population benefit नहीं उठा पाएगी, क्योंकि इंडिया में एक बहुत बड़ा डिजिटल डिवाइड है। अभी बहुत सारी जगहों में डिजिटाइजेशन हुआ ही नहीं है, अभी हमारे मोबाइल फ़ोन्स और इंटरनेट पहुँचे भी नहीं और पहुँच गए हैं तो जो हमारी सिक्सटी प्लस जनता है जिसको हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है, वो अभी इन्हें चलाना ही नहीं जानती है, तो वो एक्सेस कैसे कर पाएगी अपना? आप डेटा अगर डाल भी देंगे तो कैसे वो बुज़ुर्ग लोग जो हैं जिन्हें अभी ये स्मार्टफोन्स चलाना ही नहीं आता, वो कैसे हम हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ को एक्सेस कर पाएंगे? तो ये एक बड़ा कंसर्न देखने को मिल रहा है जो कि डिजिटल डिवाइड। और फिर उसके बाद दूसरा है, कुछ डिजीजेस ऐसी होती हैं जिनकी वजह से सोशल डिस्क्रिमिनेशन देखने को मिलता है। तो अगर किसी तरीके का डेटा लीक होता है तो उन डिजीजेस की वजह से इंसान को डिस्क्रिमिनेशन का सामना करने को देखना पड़ सकता है, भेदभाव उसे फेस करना पड़ सकता है सोसाइटी में। तो इसलिए एक डेटा प्रोटेक्शन लॉ आना चाहिए एक प्रॉपर, जिससे कि डेटा का मिसयूज़ ना हो, प्राइवेसी बनी रहे। आप पूरा एक प्रॉपर फ्रेमवर्क लेकर के आइए, तब इस तरीके के मिशन को आप लॉन्च कीजिए। और ये मिशन बहुत अच्छा है, अगर ये प्रॉपरली लॉन्च हो जाए तो एक तो इंडिया का जो जनता है उसका हेल्थ केयर का बर्डन बहुत कम देखने को मिलेगा। साथ ही साथ जब इतने बड़े लेवल पे एक डेटा बना रहेगा तो आज से आने वाले दस साल बाद, आज मान लीजिए 2021 में हैं हम, तो 2031 तक जितनी भी जितनी भी हेल्थ इश्यूज़ हमारे रजिस्टर होते जाएँगे, तो एक टाइम पीरियड के बाद इसकी स्टडी की जा सकती है कि किस तरीके से नई बीमारियाँ फैल रही हैं या कौन-कौन सी बीमारियाँ ज़्यादा बढ़ रही हैं। तो इस हिसाब से सरकार को आगे पॉलिसी बनाने में मदद मिलेगी। तो ये प्लान बहुत अच्छा है, पर इसका एक जो प्राइवेसी का इशू और जो कुछ इसमें हेल्थ प्रोफेशनल्स की कमी, डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है, इन सारी चीज़ों को टैकल किया जा सके तो इस प्रोजेक्ट को बहुत अच्छे से इम्प्लीमेंट कर करा जा सकता है और इसका बहुत बेनिफिट देखने को मिल सकता है हमारी जनता को। तो इसी के साथ हमने इस टॉपिक को कवर किया। आगे आने वाले वीडियोस में भी हम करंट अफेयर्स से रिलेटेड टॉपिक को कवर करते रहेंगे वन बाय वन। तो बने रहिएगा चैनल के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.